Hi to everyone and welcome back to my channel Sen's Nest. मैं रूबी सेन। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया हूँ। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक भाजी वाली रेसिपी। वो ग्रीन साग होता है ना, उसी की रेसिपी। बहुत ही सिंपल ये रेसिपी है। ग्रीन साग जिसे चौलाई भाजी भी कहते हैं और उसे इंग्लिश में एमरंथ भी कहते हैं। इसके कितने सारे बेनिफिट्स हैं, सारे मैं आप सबसे शेयर करूंगी। तो वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को कम से कम दो मिनट तो देखिए प्लीज़।
तो फ्रेंड्स, जो नए हैं मेरे चैनल पे वो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए and you will be the first one to see it. और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। आप लोग का कमेंट्स मुझे बहुत बहुत इंस्पायर करता है और एनकरेज करता है। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है साड़ी हंड्रेड और मेरा फेसबुक पेज है SEN'S NEST. तो चलिए देखते हैं मैंने किस तरह से ये साग वाली रेसिपी तैयार की है। चलिए।
तो ये है चौलाई भाजी या ग्रीन साग या एमरंथ भी कह सकते हैं। ये मेरे गार्डन में बहुत सारा हुआ है, ये बहुत ही हेल्दी है। पहले मैं इसके सारे बेनिफिट्स आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ। चौलाई के फ़ायदे बचाए सीलिएक से, चौलाई के गुण करे कोलेस्ट्रॉल को कम, चौलाई में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण हैं होते हैं जो कि स्वास्थ्य समस्याओं को रोकने में हेल्प करता है। चौलाई फाइबर सामग्री में उच्च है, हेल्प्स इन डाइजेशन आल्सो। चौलाई के लाभ है आइज़ के लिए भी। चौलाई के औषधीय गुण रखे बोन्स को स्ट्रॉन्ग। चौलाई के लीव्स है हेयर्स के लिए फ़ायदेमंद। चौलाई वेट लॉस में भी हेल्प करता है। चौलाई का उपयोग रखे डायबिटीज़ को कंट्रोल और ये गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन भी है। तो आपने देखा मैंने कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल दिया है और एक चम्मच सरसों और एक सूखी लाल मिर्च और कुछ लहसुन को कूट के मैंने डाला है। इसे अच्छे से फ्राई कर ले पहले। इसमें स्लेटेड दो ग्रीन चिलीज़ ऐड करें, आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your test. जब ये फ्राई हो जाए इसमें भाजी को ऐड कर दे। मैंने इसे अच्छे से कट करके वॉश करके स्टीम करके रखा है। अब इसे ऐड कर दे कढ़ाई में। इसे अच्छे से मिक्स करें, मिक्स it well.
तो आपने देखा कितने सारे बेनिफिट्स हैं इस चौलाई भाजी में। पहले तो मुझे नहीं पता था, लेकिन अब पता चल गया है। सॉल्ट ऐड करें अकॉर्डिंग टू your taste और सम टर्मरिक पाउडर भी ऐड करें इसमें और सबको अच्छे से मिक्स करें। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करें, मिक्स it well. ये बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगा ये भाजी। और इसे कवर करके फाइव मिनट्स तक कुक करें। इसे बंगाली में नोटे शाक भी कहते हैं। After five minutes you can see कि कितना वाटर रिलीज़ हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स करें और कवर करके अनदर फाइव मिनट्स के लिए कुक करें जब तक कि वाटर पूरी तरह से रिड्यूस ना हो जाए। आप देख सकते हैं वाटर पूरी तरह से रिड्यूस हो गया है और हमारा ये भाजी तैयार है टू सर्व। इसे स्टीम राइस के साथ सर्व करें, देखिएगा बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें थोड़ा सा शुगर या गुड़ आप ऐड कर सकते हैं फॉर टेस्ट, ये ऑप्शनल है, पर ऐसा करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। और अच्छे से मिक्स करें, मिक्स it well. हमारी भाजी तैयार है। इसे सर्व करें गरम गरम राइस के साथ, स्टीम राइस के साथ। और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना था। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। Till then bye bye, stay safe, stay strong and stay healthy.